Hey guys, welcome back to my vlog Desi Kiwi walking vlog. अगर आप लोगों ने भाई सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, मेरे को बहुत सपोर्ट मिलता है नई नई वीडियोस डालने के लिए। तो आज का जो टॉपिक है वो एक काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है। आज मैं बात करूंगा बजट ट्रैवलर और बजट अपनी ट्रिप के बारे में जो टॉप टिप्स हैं, आपको क्या आपको थोड़ा आइडिया मिल जाएगा कि आप कैसे पैसे सेव कर सकते हैं। इस ट्रिप में हम Thailand के बारे में बात करेंगे कि टॉप फाइव क्या टिप्स होंगी और क्या ट्रिक्स होंगी जिससे आप पैसे सेव कर सकते हैं और आप एक काफ़ी लो बजट में Thailand में ट्रैवल कर सकते हैं। तो पहले हम इसमें बात करेंगे जो फिक्स्ड कॉस्ट है, जो आप बिल्कुल भी चेंज नहीं कर सकते हो, चाहे आप बजट ट्रैवलर हो चाहे आप कोई सा भी बजट है, ये आपको पैसे पे करने ही होंगे, वो है वीज़ा फ़ीस। अब Thailand की जो ऑन अराइवल वीज़ा फ़ीस है वो दो हज़ार बाट है, around forty three to forty four hundred Indian rupees. ये आप बिल्कुल भी चेंज नहीं कर सकते हो, आपका कुछ भी बजट होगा आपको ये पैसे आपको फिर भी पे करने पड़ेंगे। तो ये हाँ, यही एक है जो फिक्स कॉस्ट है। अब हम उसके बाद आ जाएंगे अपने टॉप फाइव पे। हम स्टार्ट करते हैं bottom number number fifth point है जिसमें आप पैसे सेव कर सकते हैं, वो है फ़्लाइट टिकट्स। अब ये फ़्लाइट टिकट्स में आप क्या कर सकते हो, जो सबसे अच्छा आइडिया है कि आप गूगल फ़्लाइट या कोई भी जो जैसे स्काई स्कैनर है, आप उसमें जाके अपनी फ़्लाइट आप डाल के देखिए कि क्या क्या प्राइस आता है। तीन चार वेबसाइट्स में देखिए, एक वेबसाइट में कभी मत देखिए। और इसमें एक और बात आपको ध्यान रखनी है कि मिनिमम आप ट्राई करिए कि तीन महीने पहले आप स्टार्ट कर दीजिए टिकट अपनी ढूंढना, because अगर आप जितना क्लोज़ अपनी ट्रिप के आसपास करोगे टिकट तो उतनी ही आपको एक्सपेंसिव पड़ेगी। तीन महीने एक बहुत बहुत ही अच्छा टाइम है। दूसरा इसमें एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि आपने सैटरडे या संडे को आपने टिकट अपनी नहीं बुक करानी है आने जाने की, क्योंकि सैटरडे संडे को सबसे ज़्यादा लोग ट्रैवल करते हैं। तो अगर आप कंफर्टेबल हैं, आप फ्लेक्सिबल हैं और आपको कोई डेट्स का इशू नहीं, डेज़ का कोई इशू नहीं है और डेट्स का भी कोई इशू नहीं है, तो आप ट्राई करिए कि आप संडे को और सैटरडे को टिकट अपनी मत बुक कराइए। इसमें आपको काफ़ी डिफरेंस, ऑलमोस्ट पाँच हज़ार रुपये आपको डिफरेंस इसमें मिल सकता है। उसके बाद अगर आप Thailand जा रहे हैं या आप India से भी जा रहे हैं तो ट्राई करिए कि हॉलीडेज़ डेज़ पे ना जाइए। आप एक पब्लिक हॉलीडे आप सर्च कर सकते हैं गूगल पे Thailand का कि कौन कौन डेज़ पे पब्लिक हॉलीडे होती है और कौन कौन डेज़ पे पब्लिक हॉलीडे India पे होती है। ट्राई करिए, जैसे कोई फेस्टिवल है, दिवाली है, न्यू ईयर है, क्रिसमस है, ट्राई करिए कि उस पर आप मत जाइए, अनलेस और अनटिल आपने जाना ही उस पर, तो आप फिर वो बजट ट्रैवलिंग पे आप वो नहीं डाल सकते, because आपको वो काफ़ी एक्सपेंसिव टिकट पड़ेंगी, अराउंड अबाउट दस हज़ार रुपये का डिफरेंस आ जाता है। तो ये दो पॉइंट अपने आप दिमाग में ज़रूर रखिए, दो से तीन पॉइंट।
तीन महीने पहले टिकट अपनी बुक कराइए मिनिमम से मिनिमम तीन से चार वेबसाइट्स में जाके अपनी टिकट देखिए। सैटरडे संडे को रिटर्न और जाने वाली टिकट नहीं होनी चाहिए और क्या बोलते हैं फेस्टिवल्स और हॉलीडे पे टिकट नहीं होनी चाहिए। तो नंबर फोर पॉइंट है अकोमोडेशन। तो ये भी काफ़ी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिस पे आप काफ़ी पैसे सेव कर सकते हो। अगर आप एक इंडिविजुअल ट्रैवल हो, सोलो ट्रैवलर हो, तो मेरी रिकमेंडेशन ये रहेगी कि आप ट्राई करिए कोई हॉस्टल में जाके रुकिए, अनलेस और अनटिल आपको खाने की प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अगर आपको खाने की प्रॉब्लम है तो आपको इसमें सेकंड पॉइंट में मैं आपको रिकमेंड करूँगा, जिसमें सोलो भी हो सकता है, कपल भी हो सकता है और फैमिली भी रुक सकते हैं, वो है एयरबीएनबी। इसमें एयरबीएनबी में ये फ़ायदा है कि आपको शायद वो होटल के बराबर का ही प्राइस मिले और मोस्ट लाइकली आपको कम प्राइस ही मिलेगा, पर उसमें ये पॉइंट है कि आप उसमें दो जने, तीन जने, चार जने, पाँच जने भी रह सक रह सकते हो, तो वो सारे लोग उसकी कॉस्ट शेयर कर सकते हैं। अगर आप होटल में रहोगे तो मैक्सिमम दो बंदे ही अलाउड होते हैं और उसमें आप कॉस्ट शेयर बिल्कुल भी नहीं कर सकते। तीसरा इसमें इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आप अपना खुद, अगर आप वेजिटेरियन हो तो मेरी रिकमेंडेशन रहेगी कि रेडी टू कुक जो India से मील्स होती हैं वही आप अपने लिए लेके आइए और आप अपने एयरबीएनबी में वो माइक्रोवेव कर सकते हैं या ब्रेड के साथ खा सकते हैं। तो आपको एटलीस्ट जो फूड कॉस्ट है, क्योंकि फूड कॉस्ट भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉस्ट है अगर आप वेजिटेरियन हैं तो। अगर आप वेजिटेरियन नहीं है तो I think ये आपके लिए पॉइंट ज़्यादा इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। आप एयरबीएनबी में भी रुक सकते हो और आप हॉस्टल में भी रुक सकते हो। हॉस्टल में अगर आप एक बंदा सोलो ट्रैवल रुकता है तो मैक्सिमम से मैक्सिमम 200 से 300 बाट एक दिन के लिए वो रुक सकता है। तो राउंड अबाउट 500 से 600 रुपये में आप पर डे के हिसाब से रुक रुक सकते हो। अगर आप पाँच दिन के लिए आ रहे हो तो आपका तीन हज़ार रुपये में आप पूरा अपना एक अच्छे हॉस्टल में रुक सकते हो। अगर आप एयरबीएनबी में आ रहे हो और दो तीन लोग साथ में रुक रहे हैं तब भी ही सिमिलर ही कॉस्ट आपको आएगी, 500 से 600 रुपये पर पर्सन, वो आप शेयर कर सकते हो। तो मेरा फोर्थ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, होटल में आप बिल्कुल भी स्टे मत करिए, क्योंकि ये बजट ट्रैवलर है। आप बजट के लिए आप होटल में बिल्कुल, अगर लो बजट ट्रैवलर है तो आप बिल्कुल ही मत स्टे करिए, हॉस्टल में स्टे करिए या एयरबीएनबी में स्टे करिए। तो नंबर थर्ड इसमें इम्पॉर्टेंट पॉइंट है फूड। अब फूड एक ऐसी चीज़ है जिसमें आप काफ़ी पैसे खर्च कर सकते हो या आप बिल्कुल भी पैसे नहीं खर्च कर सकते, because ये हमारी सीरीज़ है बजट वाली, तो इसमें आपको मैं बताऊंगा मिनिमम से मिनिमम आप कैसे फूड में सर्वाइव कर सकते हो, आपको ज़्यादा पैसे इसमें लगेंगे नहीं। तो सबसे जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है हमारे इंडियंस के लिए आता है वो है हमारा फूड। हमें Indian फूड खाना बड़ा अच्छा लगता है और हमारा वही हमारे टंग पे हमें सूट करता है। तो अगर आप एक तो आप वेजिटेरियन हो और आप Thailand आ रहे हो, आपका एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आप अपना खाना आप India से ही लेके आइए। यहाँ पे आपको 99% वेजिटेरियन खाना नहीं मिलेगा तो वो आपको प्रॉब्लम आएगी। जैसे मैंने अपने फोर्थ पॉइंट में कहा था कि आप एयरबीएनबी में अपना खाना माइक्रोवेव भी कर सकते हैं, कुक भी कर सकते हैं। तो रेडी टू मेड जो मील्स हैं वो आप अपने, क्योंकि आप कम दिन के लिए आ रहे हैं, चार से पाँच दिन के लिए, तो आप वो रेडी टू मील खा सकते हैं। अब ऑब्वियसली वो हेल्दी नहीं होती इतनी, पर because ये ट्रिप छोटी है तो आप उसमें आप खा सकते हैं। बाकी अपना ब्रेकफास्ट के लिए आप यहाँ पे फ्रूट्स खा सकते हैं, सेवन इलेवन से ब्रेड ले सकते हैं, दूध ले सकते हैं, और जो अदर जो यहाँ पे जो थोड़ी बहुत चीज़ें वेजिटेरियन हैं वो खा सकते हैं। अब हम इसमें आ जाते हैं नॉन वेजिटेरियन के लिए। नॉन वेजिटेरियन के लिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप दोनों के लिए वेजिटेरियन नॉन वेजिटेरियन कि Indian फूड आप यहाँ पे ट्राई करिए, बिल्कुल ही अवॉइड करना, अनलेस और अनटिल आपको बिल्कुल ही चाहिए। सपोज दो या तीन दिन के बाद आपको खाना ही खाना है तो आप वो Indian फूड ही खाना है तो खा सकते हैं। पर मेरी रिकमेंडेशन ये रहेगी क्योंकि यहाँ पे Indian फूड बहुत ही महंगा है। अगर आप तीन दिन में, अगर आप एक दिन में तीन बार मील खाते हैं तो मिनिमम से मिनिमम हज़ार बाट आपके लग जाएंगे। हज़ार बाट का मतलब है बाईस सौ रुपये सिर्फ फूड के ही। तो फिर आप वो बजट ट्रैवलर आपके रह नहीं जाएंगे, पाँच दिन का आपके ग्यारह हज़ार रुपये आपके सिर्फ फूड में ही लग जाएंगे। तो मैं आपको रिकमेंड ये करूँगा कि Indian फूड बिल्कुल ही अवॉइड करिए। नॉन वेजिटेरियन के लिए यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको बहुत जगह यहाँ पे चिकन बर्गर मिल जाएंगे, चिकन कबाब मिल जाएगा, थाई लोकल फूड मिलेगा। जितना से जितना आप लोकल फूड खाएंगे उतना ही आपको सस्ता पड़ेगा। अगर आप सिर्फ थाई फूड खाएंगे तो आप सौ से डेढ़ सौ बाट पूरे दिन में स्पेंड कर सकते हैं सिर्फ फूड पे। तो सिर्फ चार सौ रुपये, आप तीन सौ से चार सौ रुपये सिर्फ फूड पे स्पेंड कर सकते हैं, जो आपके सिर्फ पंद्रह सौ रुपये बनेंगे पूरे पाँच दिन के। तो ये मेरी रिकमेंडेशन रहेगी। और इसमें ही मैं डाल देता हूँ अल्कोहल भी मैं इसमें डाल देता हूँ, because obviously बहुत सारे लोग यहाँ पे आते हैं टू इंजॉय और यहाँ पे ड्रिंक्स करने आते हैं। तो मेरी इसमें रिकमेंडेशन रहेगी कि सेवन इलेवन यहाँ पे सबसे अच्छा ऑप्शन है। ट्राई करिए कि जो गलत बड़े बड़े बार्स हैं या, या इवन छोटे बार्स हैं, आपको जाने की वहाँ पे आप जाइए, इंजॉय करिए, पर आप पहले ही आप सेवन इलेवन से आप अपनी बियर, विस्की जो भी आपको पीना है वहाँ से आप ले सकते हैं। बहुत ही रीज़नेबल प्राइस पे आपको मिलती है और वो आप अपना वहाँ से पी के फिर आप अपनी आगे जहाँ पे भी आपको पार्टी करने जाना है आप जा सकते हैं। तो ये मेरा बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नंबर थ्री। अब सेकंड जो मेरा इम्पॉर्टेंट पॉइंट है वो है शॉपिंग। अब ये शॉपिंग हर आदमी के लिए अलग-अलग चीज़ें हैं कि उसको क्या चाहिए। अगर आप एज अ कपल आते हैं आपको अलग चीज़ें लेनी है, अगर आप सिंगल बंदे हैं आपको अलग चीज़ें लेनी हैं। मेरी इसमें शॉपिंग में रिकमेंडेशन रहेगी कि अवॉइड करिए मॉल्स में शॉपिंग करना, क्योंकि वो मॉल के प्राइजेस जैसे India में मॉल के प्राइजेस हैं आपको ऑलमोस्ट सिमिलर ही पड़ेंगे, महंगे ही पड़ेंगे, वो आपको सस्ते नहीं पड़ेंगे। इसमें आप क्या कर सकते हैं, जैसे मैं आपको मेरी आप दो तीन वीडियो में जाके देख सकते हैं, जैसे फैशन मॉल है, जैसे एम बी के मॉल है, जैसे इंदिरा मार्केट है, चटोचट मार्केट है, और जो छोटी छोटी आपको यहाँ पे नाइट मार्केट्स दिखती हैं, आप मेरे व्लॉग्स में देख सकते हैं। जॉट फेयर की एक मार्केट है। तो ट्राई करिए जो लोकल छोटी छोटी मार्केट्स हैं, जो लोकल थाई बंदे आपको सेल कर रहे हैं, वही आप शॉपिंग करिए। उसमें आप काफ़ी काफ़ी पैसे सेव कर सकते हैं। ऑलमोस्ट सेवेंटी टू एटी परसेंट आपको वो चीज़ें डिस्काउंटेड पे मिल जाएंगी। तो ये है मेरा शॉपिंग का टिप और रिकमेंडेशन। नंबर वन इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको इसमें पैसे खर्च करने ही पड़ेंगे, लेना ही पड़ेगा, वो है ट्रांसपोर्टेशन। अब एयरपोर्ट से मेरी रिकमेंडेशन ये रहेगी कि एयरपोर्ट के नीचे बेसमेंट से ट्रेन चलती है, Bts जैसे India में मेट्रो स्टेशन है वैसे Bts यहाँ पे चलती है, वो आप ट्रेन लीजिए सिटी में आने के लिए। taxi आप बिल्कुल अवॉइड करिए, taxi में 400 बाट लगेंगे, वही आप सिटी में आ सकते हैं 30 बाट में। उसके बाद ट्राई करिए कि आप लोकल ट्रांसपोर्टेशन लें, जैसे यहाँ पे ना फ्लोटिंग में बोट बोट भी चलती है, बसेस यहाँ पे बहुत सस्ती हैं, 10 से 12 बाट में आप पूरे Bangkok में घूम सकते हैं बस में। आप यहाँ पे मेट्रो लीजिए, मेट्रो भी बहुत सस्ती है, 16 से 40 बाट में आप मेट्रो में पूरा Bangkok में घूम सकते हैं। उसके बाद मैं आपको एक रिकमेंड करूँगा, ग्रैब एक ऐप है, ग्रैब और बोल्ट, जैसे India में अपनी ओला है तो उससे ही आप बुक करिए। लोकल taxi आप ट्राई करिए और टुक टुक बिल्कुल ही अवॉइड करिए, because उनको पता लग जाता है कि आप टूरिस्ट हैं तो आपको 200-300 बाट चार्ज करेंगे सिर्फ थोड़ी सी थोड़ी जगह जाने के लिए। तो इसमें आप काफ़ी पैसे सेव कर सकते हैं। अगर आप सिंगल बंदे हैं तो यहाँ पे बाइक चलती हैं, बाइक taxi वो लीजिए। तो इस ये सारी जो मेरी टिप्स हैं, रिकमेंडेशंस हैं, इसमें आपको काफ़ी हेल्प आपको आ, मिलेगी पैसे सेव करने के लिए। ईज़िली आप पूरा अपना बजट तीस हज़ार के अंदर Bangkok में इंजॉय कर सकते हैं। उससे भी ज़्यादा अगर आपको टाइम रहना है, यही आप चीज़ें यूज़ करके लॉन्ग टाइम में रह सकते हैं। प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और कोई भी आपके और क्वेश्चंस हैं तो कमेंट करिए, मैं आपके क्वेश्चंस का आंसर दूंगा। Thank you so much.